करें।
हम्म।
तरारी के तमाम मतदाता बंधुओं को मेरा सादर प्रणाम। मैं राजेंद्र कुमार पाठक उर्फ राजू पाठक हूँ। आप लोगों का निर्दलीय प्रत्याशी ईंटा छाप और ईवीएम में यह ईंटा नौ नंबर पर रहेगा। यह ईंट पूरे तरारी क्षेत्र के ईंटों को जोड़कर एक समरस समुदाय बनाने का प्रतीक है और ये संयोग से हमको मिल गया है। साथियों और मतदाताओं, मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि जिस तरह दो तरफा लाचारी के लोग तमाम तरह के हथकंडे अभी से ही उन्होंने शुरुआती दौर में ही अपनाना शुरू कर दिया है, उससे आपको बचना है। इसलिए बचना है कि इस तरह के प्रोपगंडा किए जा रहे हैं ताकि फिर दुतरफा लाचारी बनी रहे। आप देख रहे हैं कि सत्ताधारी वर्ग के नेताओं और मंत्रियों का कितना जमघट हो रहा है। लग रहा है कि तरारी कोई दिल्ली की लड़ाई हो गई है। तरारी बहुत महत्वपूर्ण क्यों हो गई है और आज के तारीख में क्यों इतने मंत्रियों का विजिट? यह सिर्फ चुनावी विजिट है, आप समझ रहे हैं। मंत्रियों का आना, बड़े नेताओं का आना और सिर्फ और सिर्फ पुरानी बातों के आधार पर वोट मांगना, ये फैसला आपको करना है कि क्या तरारी के स्थानीय लोगों का वजन मिलेगा, क्या मामूली और इंसान किस्म के लोगों का वजन मिलेगा, या प्रोपगंडा और तमाम तरह के बल का प्रयोग छल बल करने वाले लोगों को आप चुनेंगे। इसलिए इस तरह से जितने माहौल बन रहे हैं, डीजे बज रहा है, तमाम लोगों के एक झूठी सर्वे टीम घूम रही है, तो इन सब तरह के चुनावों से आपको बचना है। आपको सोचना है उन्हीं दिनों को कि जब आप अपने गांव में, अपने टोले में अकेले होते हैं, अपने घर में अपने समस्याओं के साथ अकेले होते हैं, तब ये नेता नहीं आते हैं, तब ये मंत्री नहीं आते हैं और तब आपका कोई चुनाव का जो इतना वितंडा दिखाई दे रहा है नहीं होता है। लेकिन हर गांव में उस गांव का नेता मौजूद होता है। इसलिए मैं तरारी इलाके का आदमी हूँ, आपके लिए हमेशा रहा हूँ, हमेशा रहूँगा और ये वादा है। इसलिए स्थानीय चीज़ों को समझें, स्थानीय नेताओं और उनकी कोशिशों को समझें, मेरे जैसे नौजवानों की कोशिश को समझें, साधारण लोगों के दुख दर्द को समझें कि तरारी की जनता साधारण लोगों को बड़ा नेता बनाए, अपना विधायक चुने, अपना जनप्रतिनिधि चुने, ताकि उससे रोज भेंट हो। यह नहीं कि चुनाव का वक्त आया और बारात जैसी सजावट हो गई। तो आपको इससे बचना है। जो इस शुरुआती दौर का प्रचार है, जो अफवाह हैं, जो बड़े-बड़े नेताओं के विजिट हैं, जातीय हिसाब से लोगों का आना जाना मेल जोल है, उन सब से आप ऊपर उठिए और इस ईंटा छाप को नौ नंबर पर याद रखिए। फिर मिलेंगे, आपके गांव में भी मिलेंगे, आपके बाजार में भी आएंगे और हमारी चर्चा होगी कि तरारी की बीमारी दुतरफा लाचारी को हटाइए।